दोस्तो काला चना स्वास्त के लिए काफी फाइदे मंद माना जाता है अगर आप मस्कूलर और गठीला सरीर बनाना चाहते हैं तो आपको काले चने का सेवन सुरू कर देना चाहिए काले चने में भरपूर मात्रा में काबो हाइडरेट, प्रोटीन, फाइबर्स, कैल्शियम, मेंगनीशियम के अलावा और भी कई मिर्दस पाए जाते हैं लेकिन अगर आप काले चने को अंकूरित करके खाते हो तो इसका फाइदा कई गुना बढ़ जाता है अंकूरित चना खाने से विटामिन A, विटामिन B, विटामिन C, फॉस्फोरस, पोटैशियम, मेंगनीशिय की कमी पूरी हो जाती है साथ ही साथ अंकूरित चने में विटामिन E होता है जो की काफी रेयर विटामिन होता है और यह हमारे इसकिन के लिए और पूर्षो की मरदाना ताकत के लिए बहुत इंपोर्टेंट होता है अंकूरित चने की कैलोरिफिक वैल्यू काफी हाई होती एक सर्व में 200 कैलोरी तक एनरजी स्टोर होती है, साथ ही साथ 15 ग्राम तक प्रोटीन भी शरीर को मिलता है अब डिटेल में जान लेते हैं अंकुरित चना खाने के फायदों के बारे में अंकुरित चना फाइबर से भरपूर होता है, इसलिए ये पाचन क्रिया के लिए फायदे मंद होता है और कपज की समस्या को भी दूर करता है अंकुरित चने को गुड के साथ खाने से वीकनेस दूर होती है एनीमिया की समस्या मतलब फून की कमी को भी दूर करता है अंकुरित चना अंकुरित चने में माइक्रो न्यूट्रियंस बहुत अधिक मातरा में होते हैं जिसकी वज़ा से मसल ग्रोथ बहुत फास्ट हो जाती है और बहुत तेजी से हमारा मसल ग्रोथ होता है और जैसा कि मैंने आपको पहले ही बता दिया था कि अंकुरित चने में विटामिन E होता है जिसकी वज़ा से हमारे स्किन को ग्लोइंग बनाता है साथ ही साथ पुल्सों के बाज़पन की समस्या को भी दूर करता है अंकुरित चना तो भाई अगर आज तक आप नॉर्मल भीगोया हुआ चना खाया करते थे तो उसे बंद कर दीजिए और आज इसे अंकुरित चना खाना शुरू कर दीजिए आपको खुद फायदा दिखने लगेगा तो भाई आज के वीडियो में इतना अगर वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक कीजिए ज्यादा ज्यादा दोस्तों को शेयर कीजिए और इसी तरह की वीडियो उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए वीडियो देखने के लिए धन्यवाद नमस्कार जैहिंद